दोस्तों आज का वीडियो में हम लोग बात करेंगे Z Flip 3 के बारे में देखे दोस्तों यह है Z Flip 3 और आप लोग देख सकते हो और इसमें प्रब्लेम है आप लोग देख सकते हो कि इसमें तीन लाइन आ चुका है तो अगर आपका कोई भी Z Series या तो Fold Series मुबाइल में आपका लगाना पड़ेगा और उसमें कितना पैसा प्राइस आएगा वह भी में बताऊंगा सब कुछ आपको details भी बताऊंगा कि क्या खर्चा आएगा क्या आप इसको बाहर से ले सकते हो या नहीं सब कुछ इस वीडियो में बताऊंगा अगर आप यह वीडियो पहली बार देख भी फ्लिप पोने, फोल्ड फोने, सामसंग का हो, वीवो का हो, क्योंकि अभी सभी कमपनी का फ्लिप और फोल्ड फोन आ चुका है तो उसमें अगर लाइनिंग का प्रब्लेम आता है तो आप उसको कैसे ठीक कर सकते हो क्योंकि देखें दोस्तों यह जो प्रब्लेम होता है डिस्पले रिप्लेस करना मड़ेगा लेकिन आपका पैसा कर जाओगा 32000 बोला इसका डिस्पले का प्राइस को कस्टमर ने रिटल ले आया और मेरे साथ कंटर्ट किया ठीक है बेजो मैं देखता हूं तो मेरे पास बेजा और मैं आपको बताऊंगा कि क्या है क्या है क्या नह अदलब mandatory है और यह जो है हाथ से गिरा नहीं है कुछ भी नहीं हुआ है अपडेट किया अपडेट के बाद डाइरेक्ट यह लाइनिंग आया तो मैंने सामसंग से बात भी किया सामसंग मैंबर स्प्ले के बात भी किया तो ओ लोग बोल रहा है कि S-series में वारेंटी आता है तो मैंने इसको बाहर में बात किया तो ओरिजिनल डिस्प्ले मिल जाता है तो 20,000 रुबिया जैसा इसका डिस्प्ले पड़ता है तो आप नियर बाई देखो कि आपका नियर बाई अगर कोई अच्छा रिप्यारिंग सौप है आप उससे जाके बात चित करो हो सके पुरान उसमें भी यह रिप्यार हो सकता है या तो आप बाई पोडियर भी उन लोग के पास बेज के करा सकते हो लेकिन उसमें रेक्स है आपका मरजि आप देख सकते हो या तो अगर दिल्ली का नियर बाई हो तो उधर आप यूट्व में सौट करो आपको प्रब्लेम का जो वीड सेंटर में जाके औरीजिनल डिस्प्ली ही चेंड करो आपके लिए बैस्ट रहेगा क्योंकि जब नया डिस्प्ली लगाओगे तो कम से कम दो-टीन साल आराब से निकल जाएगा तो यह देर साल ने के बाद यह प्रब्लिम जो आया भी वह कुछ प्रब्लिम मतलब हाथ से किन बने रहना, चैनल को अगर नए हो सब्सक्राइब कर लेना, ठीक हैं दूसे यह था आट का विडयो में, अगर आपको वीडियो अच्छा लगाए था वीडियो को लाइक से श्प्राइब कर लेना, ठीक है तो वीडियो को पूरा देखने के लिए भन्याबात से लल से